2018 के बाद से जब से कांग्रेस नीत भूपेश बघेल की सरकार छत्तीसगढ़ में आई है, तब से भय, भूख और भ्रष्टाचार तीनों इस प्रदेश में इस कदर फैला कि आम जनता बुरी तरह से त्रस्त हो रखी है। अगर हम सड़कों की बात करें तो घरघोड़ा से रायगढ़ के सड़क की ये स्थिति है कि उस पे हम दो चक्के में भी आना चाहेंगे तो दो घंटे से पहले मात्र 36 किलोमीटर की दूरी तय नहीं हो सकती। जिस प्रकार से झूठे घोषणा पत्र के आधार पे इन्होंने सत्ता पाई और उस घोषणा पत्र की एक भी घोषणा को इन्होंने पूरा नहीं किया। भारतीय जनता पार्टी इनके झूठे घोषणा पत्र के विरुद्ध में सड़कों को के नवीनीकरण के लिए प्रधानमंत्री आवास जो गरीबों का आवासीनों का जिनका घर बनना था, पिछले साढ़े तीन साल से इन्होंने उस योजना के तहत एक भी आवास नहीं बनवाया। इन सब मांगों को लेकर भारतीय जनता पार्टी रायगढ़ जिला पदयात्रा का कार्यक्रम कर रही है, जिसमें माननीय ओपी चौधरी जी घरघोड़ा से रायगढ़ की पदयात्रा, हमने इस पदयात्रा का नाम शंखनाद परिवर्तन का दिया है। इसमें करेंगे। पहले दिन 8 तारीख को ये पदयात्रा सुबह 10 बजे घरघोड़ा से शुरू होगी। पहले दिन का पड़ाव बंजारी मंदिर में होगा, दूसरे दिन का पड़ाव साई मंदिर उर्दना में होगा और तीसरे दिन प्रदेश के हमारे बहुत सारे नेताओं के साथ हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी आ रहे हैं, माननीय।
लगातार शहर की सड़कों की खराब हालत के चलते और दुर्घटनाओं की संख्या में जो वृद्धि हो रही है, उससे जनमानस में एक बहुत ही आक्रोश का माहौल रहा है। लेकिन जो सरकार है वो सुनने का नाम ही नहीं ले रही है। इस वजह से भारतीय जनता पार्टी अपने बड़े सभी नेताओं के साथ मिलकर हजारों की संख्या में घरघोड़ा से पदयात्रा का प्रारंभ कर रही है, जो जिला रायगढ़ में कलेक्ट्रेट का घेराव करने के लिए ये लगातार तीन दिन हम ये पदयात्रा जारी रखेंगे। और महिलाओं को तो विशेष रूप से बहुत ही ज़्यादा आक्रोश है, क्योंकि ये सड़कों की हालत के चलते जो दुर्घटनाएं हो रही हैं, जो प्रदूषण हो रहा है, उसकी मार सबसे ज़्यादा लोगों में होती है। तो एक अच्छा प्रयास है जिसके चलते शायद ये कुंभकर्णी सरकार है वो जाग सके।
सभी को जिम्मेदारी दी गई है।
सभी को जिम्मेदारी दी गई है, इसी वजह से आज ये बैठक भी आयोजित की जा रही है। सबको अपना अपना कार्य दिया जाएगा कि किस तरीके से इस पदयात्रा को सफल बनाया जा सके।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।